semaalu ki sabji तो आपने बहुत तरीके से बनाई और खाई होगी। तो आज जो मैं semaalu ki sabji की recipe शेयर कर रही हूँ, ये मेरी मम्मी बनाती हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो, तो आज की सब्जी का मेन हीरो है सेम, और इसे हमने अच्छे से धोकर साफ कर लिया है और इसके जो भी साइड की नसें थी वो निकाल दी हैं और, और इन्हें बीच से कट भी कर लिया है। साथ में हम लेंगे इसका पार्टनर जो कि है हमारा आलू, जो सबको बहुत पसंद आती है, चाहे वो किसी के साथ भी हो। और इसे भी हमने अच्छे से धोकर छीलकर काट लिया है। सबसे पहले एक कढ़ाई गरम कर लेंगे और इसमें डालेंगे तेल और इसमें हम लगाएंगे तड़का पंचफोरन का, जिसमें पंचफोरन में हमारा आता है सौंफ, राई, कलौंजी, अजवाइन और मेथी। इनका चलिए अब इसे हम तेल में डाल देते हैं। ऊपर से डाल देंगे थोड़ा सा ये। अब इसमें हम डालेंगे अपने आलू और आलू को डाल इन्हें हम कर लेंगे ढककर कुछ देर फ्राई, ताकि ये थोड़े पक जाए। फिर हम इस ढक्कन निकालेंगे, फिर इसमें डालेंगे हरी मिर्च और अपनी सेम, ताकि इन ये दोनों साथ में अच्छे से फ्राई हो जाए। कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बता देना कि आलू सेम की सब्जी के साथ कौन सा कॉम्बो आपके घर में फेवरेट है, रोटी, पराठा या चावल। मुझे तो ये सब के साथ बहुत अच्छा लगता है, बट आपकी चॉइस क्या है ये जानने का मुझे इंतजार रहेगा। कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए। सेम और आलू थोड़ा सा फ्राई हो जाए तब हम इसमें डालेंगे घिसी हुई अदरक और लहसुन मिर्च और साथ में काली मिर्च। फिर इन्हें अच्छे से मिक्स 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 कर लेंगे और इन्हें हम तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि लहसुन का जो कच्चापन का फ्लेवर होता है ना वो ना ख़त्म हो जाए। और यहाँ पे सब अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तब अब हम इसमें डालेंगे हल्दी और हल्दी को थोड़ा सा पका, हल्दी के बिना तो इसमें कलर ही नहीं आएगा, तो ये तो डालना बनता ही है। तो हमारा हल्दी थोड़ा सा पक जाए तो हम इसमें डालेंगे अपना टमाटर। आहा, टमाटर बड़े मज़ेदार, इसके बिना तो हमारे सब्जी में स्वाद ही नहीं आएगा। और वो है नमक, और ये तो बहुत ज़रूरी है। हम इसमें डाल लेंगे अपना नमक भी। इन्हें भी अच्छे से मिक्स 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 कर लेंगे और हम इसमें थोड़ी सी धनिया पत्ती की डंठल भी डाल देते हैं। आप चाहे तो इसमें अपनी मर्जी से मसाले ऐड भी कर सकते हो, बट ये मेरी मम्मी की recipe है तो वो ऐसे ही बनाती हैं। वो ना इसमें कोई गरम मसाला, ना धनिया पाउडर, ना जीरा पाउडर, वो कुछ नहीं डालती, बस इतने से ही। और ये मुझे बहुत पसंद है।
में हम बिल्कुल भी पानी का यूज़ नहीं करने वाले कि हम sem आलू की सूखी सब्ज़ी बना रहे हैं। और बात करते करते तो हमारी सब्ज़ी बन गई, बन भी गई। अब इसमें हम डाल देते हैं अपना गार्निशिंग और स्वाद का हीरो धनिया पत्ती। और ये लो हम तो हमारी सब्ज़ी बनकर बिल्कुल रेडी हो गई है। एक लग रही है ना टेम्पटिंग, एकदम इजी और tasty. अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई recipe के साथ। तब तक बनाइए, खाइए और खुश रहिए।